बच्चों, अब हम अगला प्रकरण लेते हैं और इस प्रकरण के अंतर्गत हम द्विआधारी संक्रिया सारणी बनाना सीखेंगे। आइए आखिर ये द्विआधारी संक्रिया सारणी कैसे बनाते हैं ये सीखेंगे। तो सबसे पहले हम द्विआधारी संक्रिया सारणी क्या होता है देख लेते हैं। यदि कोई समुच्चय ए परिमित हो, परिमित मतलब फाइनाइट, अर्थात उसमें अवयवों अवयवों की संख्या कम हो, तब संक्रिया को सारणी में व्यक्त कर सकते हैं। इसे ही द्विआधारी संक्रिया सारणी कहते हैं। सारणी बनाते समय हम ये ध्यान रखेंगे कि ए आई ऑपरेटेड ए जे, या हम कहेंगे ए आई संक्रिया A J is equal to संक्रिया सारणी की आईवीं पंक्ति तथा जेवें स्तंभ की प्रविष्टियों को दर्शाता है। आइए हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। ये उदाहरण है समुच्चय A is equal to one comma two comma three में संक्रिया V बिग V बड़ा V such that R cross R tends to R के लिए परिभाषित है। और दो सारणी बनाने के लिए इसमें कहा गया पहला V संक्रिया V A to B tends to अधिकतम ए कॉमा बी तथा दूसरा बिग वी गो उल्टा वी संक्रिया big V we go big we go ध्यान दीजिए बच्चों यहाँ पर big V go A to B tends to निम्नतम ए कॉमा बी का द्विआधारी संक्रिया सारणी बनाइए। तो दो संक्रिया सारणी हमें बनाना है। तो बच्चों हम यहाँ पर सीखने के लिए पहले हम कार्तीय गुणन कर लेंगे, फिर सारणी बनाएंगे, और जब सीख जाएंगे तो आप सीधे ही द्विआधारी सारणी बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हमको दिया है समुच्चय A is equal to one two three. अब हम निकाल लेते हैं कार्तीय गुणन A cross A. A cross A is equal to one one comma one two comma one three comma two one comma two two comma two three comma three one comma three two comma three three. अब हम संक्रिया लगाते हैं।
तो पहला जो क्रमित युग्म है, यानी ए क्रॉस ए का जो पहला अवयव है वन वन, इस पर हम संक्रिया लगाते हैं। तो संक्रिया V one one is equal to one. ठीक है बच्चों, क्या लिखा है इसमें? परिभाषा देखिए आप। ये जो संक्रिया द्विआधारी संक्रिया V है, वी ए बी मतलब ए और बी में जो अधिकतम है उसको लेना है। तो वी वन वन, तो वन और वन में अधिकतम कौन है? वन। दूसरा वी वन टू, इसका मान क्या आएगा? टू, क्योंकि वन और टू में अधिकतम कौन है? टू। वैसे ही वी वन थ्री, वन और थ्री में अधिकतम थ्री, इसलिए V one three is equal to three. बच्चों यहाँ पर समझना है आपको, संक्रिया लगा करके ही हम मान को लिख रहे हैं। क्रमित युग्म के दोनों अवयवों में जो अधिकतम है उसको लिखना है। V two one is equal to two, संक्रिया V two two is equal to two, संक्रिया V two three is equal to three, संक्रिया V three one is equal to three, संक्रिया V three two is equal to three, संक्रिया V three three is equal to three. अब हम इसको टेबल पे दर्शा देते हैं। पहला BO table, binary operation table या द्विआधारी सारणी, किसके लिए? V A B tends to अधिकतम ए कॉमा बी, इसके लिए। तो ये सारणी देखिए आप, इसमें सबसे लेफ्ट कॉर्नर पे आप स्क्रीन पे देखिए गौर से, जो सारणी है संक्रिया वी, इसके पंक्ति में हम ए के अवयव को लिखेंगे वन टू थ्री, और वी के नीचे यानी पहला जो स्तंभ है उसमें समुच्चय ए के अवयव को क्रम से लिखेंगे वन टू थ्री। अब हम जब हम संक्रिया करेंगे तो प्राप्त अवयव वी के संगत पंक्ति और वी के संगत स्तंभ में हम संक्रिया करेंगे तो जो ये आपको दूसरे कलर नीला कलर में आपको जो बॉक्स दिखाया गया है वहां पर संक्रिया के पश्चात जो अवयव मिलेगा अर्थात जो आउटपुट मिलेगा उसको रखेंगे। तो जैसे आपने पहला देखा, पहले स्तंभ में वन लीजिए और यानी बाएं तरफ का जो स्तंभ है और ऊपर का जो पंक्ति है उनके अवयवों के बीच में क्रमशः संक्रिया करना है। तो वन और वन के बीच जो संक्रिया है, one operated one is equal to one, One operated two is equal to two, one operated three is equal to three. ध्यान दे बच्चों, मैंने क्या, पहले मैंने वी के जस्ट नीचे जो पहला अवयव है उसका ऑपरेशन ऊपर की पंक्ति के तीनों अवयवों के साथ क्रमशः हम करेंगे तो आउटपुट का पहला पंक्ति के अवयव मिलेगा। ध्यान दीजिए यहाँ पर, तो one operated one is equal to one, दोहरा रहा हूँ मैं, one operated two is equal to two, one operated three is equal to three. जो ऊपर जो लिखे हैं जो हम किए वही को हम सारणी में मेंशन कर रहे हैं। क्या ध्यान रखना है, जैसे वन ऑपरेटेड थ्री, तो वन ऑपरेटेड थ्री में क्या ऑपरेट करना है, उन दोनों में अधिकतम कौन है वो आउटपुट होगा। तो one operated three is equal to three. अब हम वी के नीचे पहला जो पंक्ति, जो बाएं तरफ को जो पंक्ति है अवयव दो, दो के लिए हम सबसे ऊपर की जो पंक्ति है उसके प्रत्येक अवयव के संगत हम आउटपुट निकालेंगे। तो two operated one is equal to two, two operated two is equal to two, two operated three is equal to three. ठीक इसी प्रकार से हम तीसरा अवयव तीन लेते हैं और उसको सबसे ऊपर की पंक्ति के तीनों अवयवों के साथ हम संक्रिया करते हैं। Three operated one is equal to three, three operated two is equal to three, three operated three is equal to three. इस प्रकार से आप देखिए ये जो नीले कलर का जो बॉक्स के अंदर जो अवयव दिख रहे हैं ये सभी अवयव आउटपुट हैं। नीचे लिखा भी गया है, आप देख लीजिए, आउटपुट बराबर संक्रिया से प्राप्त अवयव। यहाँ पर प्रत्येक क्रमित युग्म अर्थात आई कामा जेवी प्रविष्टि के आईवें तथा जेवें अवयवों में से अधिकतम है, ये ध्यान रखना है। ठीक इसी प्रकार से हम इसका दूसरा भाग जो है, क्या बिग we go, ये संक्रिया जो है उल्टा भी, उल्टा भी उसको बिग we go पढ़ते हैं, और ये है big V go A B tends to निम्नतम ए बी, मतलब अब हम इसको सारणी क्या बनाना है, ए और बी में जो न्यूनतम है। तो अब दूसरा टेबल देखिए स्क्रीन पे, बीओ टेबल यानी द्विआधारी सारणी, A comma B tends to निम्नतम ए बी। तो चलिए इसमें निम्नतम को लेना है, तो ठीक इसी प्रकार से बच्चों आप समझिए, यहाँ पर जो संक्रिया है लेफ्ट कॉर्नर पे लिखा हुआ है और सबसे ऊपर की पंक्ति में वन टू थ्री और सबसे बाएं के स्तंभ में वन टू थ्री, जिसमें हमें संक्रिया करना है। तो चलिए मैं बायां स्तंभ का पहला अवयव वन और ऊपर की पंक्ति का पहला अवयव वन, तो इसके बीच में संक्रिया करिए, वन ऑपरेटेड वन, वन ऑपरेटेड वन इसमें निम्नतम दोनों चूँकि बराबर इसलिए एक ही लिखेंगे। One operated one is equal to one, one operated two is equal to one, one operated three is equal to one. क्यों? इसमें निम्नतम मान को रखना है। ठीक है, फिर अब दूसरा अवयव लेते हैं। Two operated one is equal to one, two operated two is equal to two, two operated three is equal to two. अब हम बाएँ तरफ़ का जो स्तंभ है उसका तीसरा अवयव लेते हैं और सबसे ऊपर के पंक्ति के साथ संक्रिया लगाते हैं। Three operated one is equal to one, three operated two is equal to two, three operated three is equal to three. तो इस प्रकार यह दिए गए संक्रिया का संगत द्विआधारी सारणी अर्थात बीओ टेबल को दर्शाता है। अब हम दूसरा प्रकरण लेते हैं, संक्रिया सारणी के प्रमुख परिणामों की जानकारी। बच्चों, जब हम संक्रिया सारणी बनाते हैं तो संक्रिया सारणी के माध्यम से हम कुछ निष्कर्ष, कुछ परिणाम प्राप्त करते हैं, जिसे हम एक उदाहरण और उसके संगत संक्रिया सारणी बनाकर समझेंगे। ये उदाहरण है, मैं प्रश्न पढ़ देता हूं। समुच्चय ए बराबर one comma minus one comma iota comma minus iota, जहां iota is equal to root of minus one पर द्विआधारी संक्रिया गुणन प्रयुक्त करके संक्रिया सारणी बनाकर विशेषताएँ लिखिए। चलिए बच्चों इसको हल करते हैं। स्क्रीन पे देखें। मान लीजिए क्रमित युग्म A B belongs to A cross A के लिए संक्रिया star A comma B is equal to A Guna B है। गुणन संक्रिया लेना है ए गुना बी। तो चलिए हम समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का हम कार्तीय गुणन ए क्रॉस ए निकालते हैं। तो सीधा संक्रिया सारणी न बनाकर पहले ए क्रॉस ए निकाल लेते हैं, फिर संक्रिया सारणी में पुट करते हैं, जैसे कि हमने पहले सीखा है। तो अब यहाँ पर जो ए इंटू बी करना है, ठीक है, गुना है, यानी अलजेब्रिक गुना है, ध्यान रखना, गुणन संक्रिया बोला है, गुना करना है। तो चलिए आप स्क्रीन पे देखिए, one into one one, one into minus one minus one, one into iota iota, one into minus iota minus iota.
फिर नीचे देखिए, minus one into one minus one, minus one into minus one plus one, minus one into iota minus iota, minus one into minus iota plus iota. फिर नीचे देखिए, iota into one iota, iota into minus one minus iota, iota into iota is equal to minus one, iota into minus iota plus one. फिर नीचे देखिए, minus iota into one minus iota, minus iota into minus one plus iota, minus iota into iota plus one, minus iota into minus iota is equal to minus one. अब इनको हमको पोस्टिंग कर देना है संक्रिया सारणी में। चाहे तो इतनी बात ना करके हम सीधा संक्रिया सारणी में ही इसको पोस्टिंग कर सकते हैं। अभी हमने सीखने के लिए ऐसा किया है। तो चलिए संक्रिया सारणी बनाते हैं। संक्रिया सारणी के लिए कितने पंक्ति और कितने स्तंभ होने चाहिए आप देख लीजिए। दिया गया समुच्चय क्या है? समुच्चय ए बराबर one comma minus one comma iota comma minus iota. कितने अवयव हैं? चार। कितने अवयव हैं? चार अवयव हैं। ठीक है, तो जो आउटपुट का जो सारणी बनाएंगे उसके लिए चार चौक सोलह, four into four, four by four का आपको टेबल बनाने हैं। तो अब देखिए, सबसे पहले लेफ्ट कॉर्नर सबसे ऊपर यहाँ पर हम संक्रियक लिखते हैं और यहाँ पर संक्रिया कौन सा है? गुना का। ये कौन सा गुना है? अलजेब्रिक गुना है। ठीक है, या अंक अंकी गुणा कह सकते हैं। सबसे ऊपर की पंक्ति, इसमें हम ए के अवयव को क्रमशः one minus one iota minus iota लिख देंगे और ठीक बाएं तरफ का पहला स्तंभ, सबसे बायां का, बायां तरफ का स्तंभ, इसमें हम ए के अवयव को लिख देंगे क्रमशः one minus one iota minus iota. अब ये अंदर ये दिख रहा है आपको फोर बाई फोर का आपको फिर से चार पंक्ति और चार स्तंभ का खाली जगह दिख रहा है, जिसमें हम आउटपुट को रखेंगे। यानी संक्रिया से जो हमें संक्रिया करने के बाद जो हमें मिलेगा, जिसको हम आउटपुट कहेंगे, उसको रखेंगे। तो ऊपर जो हम संक्रिया किए उसी बात को हम रखते हैं। ठीक है, आप देखिए मैं एक बार पढ़ते जाता हूँ। वन इंटू वन वन, मतलब मैं संक्रिया कैसे कर रहा हूँ आप समझने का प्रयास करें।
बाएँ तरफ़ का जो पहला स्तंभ है, यानी संक्रिया के जस्ट नीचे का पहला अवयव वन का सबसे ऊपर की पंक्ति के सारे अवयव के साथ मैं गुना करूँगा और आउटपुट के पहले पंक्ति में लिखूँगा। तो आउटपुट का पहला पंक्ति के अवयव क्रमशः मिलते जाएगा। देखो one into one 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 into minus one minus one one into iota iota, one into minus iota minus iota. अब मैं बाएँ तरफ़ के जो पहला स्तंभ का दूसरा अवयव लेते हैं माइनस वन, और माइनस वन का सबसे ऊपर के पंक्ति में जो अवयव हैं उनके साथ मैं गुना करूँगा, क्योंकि यहाँ पर द्विआधारी संक्रिया कौन सा है, गुना का है। तो minus one into one minus one, minus one into minus one plus one, minus one into iota minus iota, minus one into minus iota iota. ठीक इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए यहाँ पर iota into one iota, iota into minus one minus iota, iota into iota minus one, iota into minus iota plus one. अब लास्ट जो पंक्ति बचा हुआ है आउटपुट का, उसको भरने के लिए बाएँ तरफ़ को जो पहला स्तंभ का सबसे लास्ट अवयव माइनस आयोटा, इसका क्रमशः गुना करना सबसे ऊपर की पंक्ति के सारे अवयव के साथ क्रमशः minus iota into one minus iota, minus iota into minus one plus iota, minus iota into iota plus one, minus iota into minus iota minus one. अब ये संक्रिया सारणी पूरी हो गई। यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि जो द्विआधारी संक्रिया है वो कैसे परिभाषित होता है। द्विआधारी संक्रिया star such that A cross A tends to A, ये ध्यान रखना है। अब विशेषता देखें बच्चों, सारणी को ध्यान से देखें, स्क्रीन पे देखते जाएँ, लिखा हुआ है और मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूं आपको। पहली विशेषता देखिए, जो आउटपुट वाला जो बॉक्स है अंदर जो अलग आपको दिखाया गया है उसको देखें आप। प्रत्येक प्रविष्टि में एक ही अवयव है, आप देख सकते हैं समुच्चय ए के चार ही अवयव हैं, one minus one iota minus iota. इसके अलावा संक्रिया सारणी की सारी प्रविष्टियां आप देखेंगे तो इसके अलावा कोई और अवयव नहीं है, एक ही अवयव है, सारी प्रविष्टियां एक ही अवयव दिख रहे हैं। फिर आपको देखने को मिल रहा है ए का प्रत्येक अवयव प्रत्येक पंक्ति एवं प्रत्येक स्तंभ में केवल एक बार आया है। आप गौर से देखिए उपरोक्त प्रत्येक पंक्ति को देखो आप और प्रत्येक स्तंभ को देखो आप, प्रत्येक अवयव रिपीट नहीं हुआ है, केवल एक ही बार आया है। आप पहली पंक्ति को देखिए, आउटपुट का पहली पंक्ति मैं पढ़ दे रहा हूं। आउटपुट का पहली पंक्ति one minus one iota minus iota, कोई भी रिपीट नहीं हुआ है। और एक आध हम उदाहरण लेते हैं यहीं पर। आ, तीसरा आउटपुट का तीसरा स्तंभ को देखिए आप, तीसरा स्तंभ, तीसरा स्तंभ के अवयव को मैं क्रम से पढ़ दे रहा हूं। Iota minus iota minus one one. यहां पर भी आप देख लीजिए कोई भी अवयव रिपीट नहीं हुआ है। ऐसे किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ को देखेंगे आउटपुट का तो प्रत्येक अवयव की एंट्री एक ही बार हुआ है, कोई भी रिपीट नहीं हुआ है। और यदि ऐसा है तो निश्चित रूप से वह द्विआधारी संक्रिया को दर्शाता है। ध्यान दें बच्चों, पहली विशेषता क्या कहता है कि यदि आउटपुट में प्रत्येक एंट्री किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ में रिपीट नहीं हुआ है तो निश्चित रूप से वह द्विआधारी संक्रिया ही होगा। दूसरी विशेषता देखिए, यदि आउटपुट की सभी प्रविष्टियां उसके विकर्ण के सापेक्ष सममित हों, सममित होगा क्या मतलब है? विकर्ण के सापेक्ष समान दूरी के अवयव एक जैसा हो, विकर्ण के सापेक्ष समान दूरी के अवयव एक जैसा हो तब उसको सममित कहते हैं। तो इस विशेषता को आपको परखना है। यदि सभी प्रविष्टियां विकर्ण के सापेक्ष सममित आता हो या सममित हो तब वह क्रम विनिमय नियम का पालन करती है। तो ये भी ध्यान रखना है बच्चों, हम संक्रिया सारणी से संक्रिया सारणी बनाते हैं तो वह द्विआधारी संक्रिया सारणी होगा कि नहीं होगा ये बता सकते हैं। दूसरा, क्रम विनिमय नियम का पालन हो रहा है कि नहीं हो रहा बता सकते हैं। तीसरी विशेषता देखिए, यदि ए जे से प्रारंभ होने वाली पंक्ति, ए जे मतलब जे मतलब वन टू थ्री फोर, यहाँ पर जे का मान वन टू थ्री फोर रख करके देखेंगे, ए जे से प्रारंभ होने वाली पंक्ति सबसे ऊपर पंक्ति के संपाती तथा ए जे से प्रारंभ होने वाली स्तंभ सबसे बाएं ओर के स्तंभ के संपाती हों, तब दिए गए समुच्चय में संक्रिया का तत्समक अवयव मौजूद होता है। क्या देखना है बच्चों, क्या देखना है?
यदि ए जे से प्रारंभ होने वाली पंक्ति सबसे ऊपर की पंक्ति के संपाती है कि नहीं है? आप देखें जरा, हम पहली पंक्ति को देखते हैं, आउटपुट का पहली पंक्ति देखिए, सबसे ऊपर की पंक्ति के संपाती एक जैसा है, ऊपर नीचे देख लो आप, one one minus one minus one iota iota minus iota minus iota. ऐसे ही हम पहला स्तंभ को बाईं तरफ के आउटपुट का पहले स्तंभ को बाईं तरफ की स्तंभ से देखें, मैच करें तो सेम सेम अवयव है। इसका मतलब इस संक्रिया सारणी में आउटपुट का पहला पंक्ति सबसे ऊपर के पंक्ति के संपाती है और आउटपुट का पहला स्तंभ सबसे बाईं ओर के स्तंभ के संपाती है। ये क्या दिखाता है कि इस द्विआधारी संक्रिया में तत्समक अवयव का अस्तित्व है। अब तत्समक अवयव का अस्तित्व है तो तत्समक अवयव कौन सा होगा, तो ये देखना ही, ये दोनों पंक्ति और स्तंभ जहां पर आपस में मिलते हैं वही तत्समक अवयव को दर्शाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस उदाहरण में सारणी को देखिए, पहली पंक्ति और पहला स्तंभ आउटपुट का ये कहाँ पर मिलता है, वन पर मिलता है, वन पर। तो वन जो है इस द्विआधारी संक्रिया का तत्समक अवयव है, अर्थात ई का मान एक है। इस प्रकार हम इससे समझ सकते हैं। और लास्ट इसकी विशेषता ये भी देखना इस संक्रिया सारणी में, समुच्चय का कोई अवयव व्युत्क्रमणीय होगा यदि सारणी में उसके संगत पंक्ति एवं स्तंभ में तत्समक अवयव स्थित होता है। अब आप देखिए इस सारणी को यदि आप देखेंगे, इसका तत्समक अवयव क्या मिला, वन, वन। तो कहाँ कहाँ वन है उसको देखना है। आप देखती जाइए, आउटपुट के जो सारणी है उसमें तत्समक अवयव यानी वन यहाँ पर इस उदाहरण में कहाँ कहाँ मौजूद है, आप उसको देखें तो वहां से हम, तो आप देख लीजिए आउटपुट में वन पहला पंक्ति पहले स्तंभ में है, जो वन ऑपरेटेड वन से प्राप्त हुआ है, इसलिए वन का व्युत्क्रम वन। दूसरा देखिए और कहाँ वन है, दूसरी पंक्ति दूसरी स्तंभ में भी वन है। आप देख सकते हैं दूसरी पंक्ति और दूसरी स्तंभ में देखिए, इसलिए minus one operated minus one से वन मिला है, इसलिए माइनस वन का व्युत्क्रम माइनस वन। ठीक है, फिर और कहाँ वन है देखो बच्चों, आप देखिए वन, इसी इसी टेबल पे आपको देखना है। तीसरा पंक्ति और चौथे स्तंभ में देखिए आप, तीसरा पंक्ति और चौथे स्तंभ, तीसरा पंक्ति और चौथे स्तंभ में देखिए वन दिख रहा है आपको। इसलिए ये किसके ऑपरेशन से मिला है? आयोटा और माइनस आयोटा के ऑपरेशन से मिला है। Iota operated minus iota is equal to one मिला है, इसलिए आयोटा का व्युत्क्रम माइनस आयोटा। और ठीक और एक जगह वन मौजूद है, देखो जरा, चौथा पंक्ति और तीसरा स्तंभ में भी वन दिख रहा है, जो किसके ऑपरेशन से मिला है? माइनस आयोटा ऑपरेटेड आयोटा से मिला है, इसलिए माइनस आयोटा का व्युत्क्रम आयोटा है। तो इस प्रकार से हम इनके व्युत्क्रम अवयव को प्राप्त कर सकते हैं। तो यहीं से हमको व्युत्क्रम अवयव का परिभाषा प्राप्त हो जाता है कि स्मॉल ए बिलोंग्स टू समुच्चय ए के संगत A inverse belongs to A के लिए A star A inverse is equal to E is equal to A inverse star A. तो बच्चों यहाँ से हम संक्रिया सारणी बनाना, संक्रिया सारणी बनाकर द्विआधारी संक्रिया की विशेषता को पहचानना, तत्समक अवयव ज्ञात करना, और यदि तत्समक अवयव का अस्तित्व है तो व्युत्क्रम अवयव को प्राप्त करना, ये सीखे हैं। अब इसी के आधार पर हम प्रश्नावली के सवाल लेते हैं और उसको हल करना सीखते हैं।